आज मैं जो वीडियो लेकर आया हूँ वह है जो लोग डाइट करते हैं उन्हें किन-किन चीजों से परहेज करना चाहिए जो वह डाइट के दौरान खाते हैं जिससे कि वह मोटापे को दावत दे सकते हैं तो चलिए वीडियो करते हैं स्टार्ट डाइटिंग के दौरान आपको पांच चीजें जो आप खा रहे हैं डाइटिंग के दौरान उनको खाने से बिजना चाहिए फिट रहने मोटापे और वजन को कंट्रोल में रखने के लिए अक्सर लोग डाइटिंग का सहारा लेते हैं आम दौर पर देखा गया है कि लड़कियां वे महिलाएं ही डाइटिंग ज्यादा करती हैं क्योंकि वे अपनी बोडी को लेकर ज्यादा कॉंशियस होती हैं लेकिन कई बार सही जानकारी ना होने की वज़े से वे ऐसी चीज़े खा लेती हैं जो मोटापे और वजन को कंट्रोल करने के बज़ाए बढ़ा देता है इस वीडियो के दरान इन ही कुछ चीज़ों के बारे में आपको बताने जा रहा हूँ अगर सुबह के नाश्टे में आप ब्रेड के साथ बटर खाती हैं तो डाइट के दौरान इसे तुरंत लेना बंद करते हैं क्योंकि इसमें हाई कॉलेस्ट्रोल युक्त कई ऐसे पदार्थ होते हैं जो वज़न बढ़ाने के लिए जिमेदार होते हैं क्योंकि बटर में 80% फैट होता है नमबर दो चिप्स हलकी फुलकी भूख लगने पर अगर आप फ्राइड की हुई चीजें फ्राइड की हुई सिनेक्स या चिप्स खाना पसंद करती हैं तो डाइट के दौरान इसे भी ना लें क्योंकि इनकी गिंती भी हाई कैलोरी फू आइस्क्रीम में बरपूर मात्रा में शूगर और फैट मौजूद होता है इसे खाने से मूड को फ्रेश लगता है लेकिन वेट लोस नहीं हो पाएगा जंक फूड जैसे चाउमी, मैगी, पिजा, सोया चाप आदी में हाई स्थर पर फैटी एसिट्स, कॉलिस्ट्रोल और कैलोरी का की मात्रा भरपूर होती है जो बजन बढ़ाने के लिए जिम्मेदार रहते हैं नमर्ज पाँच ड्राइफ रूट्स, ड्राइफ रूट्स में कई पोश्टिक तत्व होते हैं लेकिन इन में फैट और कैलोरी भी काफी मात्रा में पाई जाती है जैसे 100 ग्राम बदाओं में 163 कलोरी वहीं काजू में 155 और पिस्ते में 185 कलोरी की मात्रा पाई जाती है अगर आप इन्हें रोजाना जी बरकर खाती हैं तो वजन असानी से कम होना मुश्किल ही हो जाएगा तो गाइस ये थी कुछ चुनिंदा चीजें कि अगर आप डाइटिंग के दुरान खाते हो तो आपका वजन घटने की बजाई कुछ बढ़ सकता है तो आप इन चीजों को अवाइड कीजिए अगर अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कीजिएगा शेर कीजिएगा अपने फ्रेंट के साथ If You Are New To My Channel Subscribe कीजिएगा My evaluating मेरि हैनल को Press कीजिए गॉंठकी आइकन को Then You Will Get All The Notifications Of My transformed 04 gömmने झाल मेरिवास I Will Come Up With Next Interesting Topic With Next Interesting Video Till Then Thank You God Bless You And Bye-Bye